Hello everyone, welcome to my YouTube channel MV's Code Guide. आज का हमारा टॉपिक है इम्पॉर्टेंट functions of लिस्ट। आज हम देखेंगे कि क्या-क्या इम्पॉर्टेंट फंक्शंस या Methods होते हैं list datatype के अंदर, जिनका यूज़ करके हम डिफरेंट डिफरेंट मैनिपुलेशंस कर पाते हैं या डिफरेंट डिफरेंट टास्क परफॉर्म कर सकते हैं लिस्ट ऑब्जेक्ट्स के साथ। तो इसमें हमारे कुछ सब टॉपिक्स रहने वाले हैं, मतलब क्या-क्या काम या on the basis of task जो हम परफॉर्म कर पाएंगे लिस्ट ऑब्जेक्ट के साथ, उसी के बेसिस पर मैं कुछ सब टॉपिक्स में डिवाइड कर रही हूँ, जिसमें पहला टॉपिक है to get information about the list. So अगर हम चाहते हैं कि हम एक जो भी हमारे पास लिस्ट ऑब्जेक्ट होगा उसके बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर सकें कि उस लिस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर क्या-क्या है, उसके लिए हमारे पास ये चार ऑप्शंस होते हैं, जिनमें से पहले तीन हैं हमारे पास फंक्शंस या Methods, और जो फोर्थ ऑप्शन है वो है इन ऑपरेटर, जिसे हम मेंबरशिप ऑपरेटर में कवर करेंगे जब हम मेंबरशिप ऑपरेटर का रोल देखेंगे list datatype के लिए। तो पहले तीन फंक्शंस हैं जो लेंथ, काउंट और इंडेक्स, इसकी एग्जाम्पल के साथ इसे समझते हैं। तो लेंथ फंक्शन, जैसे कि मैं ऑलरेडी अपनी फर्स्ट वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ list datatype की, उसमें भी मैंने डिस्कस किया था कि लेंथ फंक्शन यूज होता है लिस्ट के अंदर जो एलिमेंट्स हैं उसका नंबर या उसका काउंट बताने के लिए। काउंट इन द सेंस कि कितने एलिमेंट्स मेरे पास प्रेजेंट है लिस्ट के अंदर, वो बताने के लिए मैं लेंथ फंक्शन का यूज करती हूँ। सपोज मेरे पास एक लिस्ट है जिसका नाम मैं रख रही हूँ एल, और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ कुछ एलिमेंट्स जैसे 20, 30, 40, 50, 60। ओके, अब अगर मैं लेंथ चेक करना चाहूँ तो मैं लेंथ फंक्शन का यूज़ कर रही हूँ और लेंथ फंक्शन के अंदर मैं आर्ग्यूमेंट पास कर रही हूँ इस लिस्ट ऑब्जेक्ट का। तो इसका आउटपुट क्या आने वाला है, सिक्स। सिक्स क्यों आ रहा है? Because number of elements in this object, list object L is six. यहाँ पे सिक्स एलिमेंट्स है इसलिए लेंथ इसकी सिक्स है। ये हो गया हमारा फर्स्ट मेथड या फंक्शन। अब मेथड और फंक्शन भी मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि हम किन चीज़ों को मेथड बोलते हैं और किन चीज़ों को फंक्शन बोलते हैं। अगर हम यूज़ कर रहे हैं एक लिस्ट ऑब्जेक्ट का एक फ़ंक्शन को कॉल करने के लिए तो वो फ़ंक्शन हो जाता है मेथड। अगर हम बिना ऑब्जेक्ट का यूज़ किए कोई फ़ंक्शन लिख रहे हैं, जैसे कि ये वाला पर्टिकुलर फ़ंक्शन हमने लिखा, इसको लिखने के लिए हमने कोई और ऑब्जेक्ट यूज़ नहीं किया है, इसीलिए इसे फ़ंक्शन बोलेंगे। इसका डिटेल आप तब समझ पाएँगे जब आप क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स पढ़ेंगे, क्योंकि क्लासेस के अंदर हम Methods डिफाइन करते हैं। कोई भी फ़ंक्शन जो हम क्लास के अंदर रखें, उस फ़ंक्शन को बोल देते हैं मेथड और अगर बिना क्लास के कोई फ़ंक्शन हो तो वो सिंपल एक फ़ंक्शन कहलाता है। यहाँ पे लेंथ एक फ़ंक्शन है और अब मैं जो नेक्स्ट मेथड की बात करने वाली हूँ, उसे मैं मेथड बोल रही हूँ, ना कि फ़ंक्शन। तो आप डिफ्रेंशिएट भी कर पाएँगे कि लेंथ और उस वाले फ़ंक्शन में क्या डिफरेंस है। तो नेक्स्ट जो हमारा मेथड है जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है काउंट मेथड। अब काउंट मेथड जो है ना, इसको हम नॉर्मली कॉल नहीं कर सकते हैं, हमें ऑब्जेक्ट का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं काउंट फ़ंक्शन करता क्या है। काउंट फ़ंक्शन का काम होता है चेक करना कि एक पर्टिकुलर एलिमेंट जो हमारे लिस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर है वो कितनी बार है। सपोज़ मैं एक नए से लिस्ट ले रही हूँ जिसके अंदर मैंने ढेर सारे वंस रख दिए हैं, ढेर सारे टूज रख दिए हैं, ढेर सारे थ्रीज रख दिए हैं। सिंस लिस्ट में डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट्स अलाउड होते हैं, डुप्लीकेट एलिमेंट्स अलाउड होते हैं, इसीलिए हम ऐसा जो डेटा है वो फिल कर सकते हैं लिस्ट में। तो ढेर सारे वंस, टूज और थ्रीज रख दिए। अब मैं जानना चाहूँ अगर कि वन कितनी बार है इस लिस्ट के अंदर या टू कितनी बार है, उसके लिए मैं काउंट फ़ंक्शन का यूज़ कर सकती हूँ। अब काउंट जो है इस पर्टिकुलर पर्टिकुलर केस में मेथड है, क्योंकि जब भी मुझे काउंट को कॉल करना है तो मुझे लिस्ट ऑब्जेक्ट के साथ कॉल करना है, एल डॉट काउंट लिखना है। और काउंट हमें बताता है occurrence of a particular element. Occurrence यानी वन की कितनी अकरेंस है, कितनी बार है वो, टू की कितनी अकरेंस है। तो अगर मैं एल डॉट काउंट जानना चाहती हूँ कौन से एलिमेंट का, वन का, तो वन एज एन आर्ग्यूमेंट मुझे पास करना पड़ेगा और आउटपुट पे मिल जाएगा मुझे फोर, because four times जो है यहाँ पे इस लिस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर वन प्रेजेंट है। वैसे ही L dot count of two check करूँगी मैं तो मुझे मिल जाएगा फोर, क्योंकि फोर टाइम्स टू प्रेजेंट है। तो किसी भी एलिमेंट की नंबर ऑफ अकरेंसेस चेक करने के लिए मैं काउंट फ़ंक्शन या काउंट मेथड का यूज कर सकती हूँ।
नेक्स्ट मेथड जो मेरे पास है वो है इंडेक्स मेथड। इंडेक्स मेथड से मैं जान पाऊँगी कि एक पर्टिकुलर एलिमेंट का क्या इंडेक्स है, उसके लिए इंडेक्स मेथड का यूज होता है। इंडेक्स भी एक मेथड है, इसलिए मुझे एल डॉट इंडेक्स लिखना पड़ेगा क्योंकि एल मेरे ऑब्जेक्ट का नाम है जिसके अंदर मैंने ये लिस्ट डेटा डाला हुआ है। तो एल डॉट इंडेक्स मुझे ले जाएगा इस ऑब्जेक्ट की तरफ जिसके अंदर मेरा डेटा पड़ा हुआ है। अब अगर मुझे जानना है कि पर्टिकुलर डेटा का क्या इंडेक्स है तो वो मैं इंडेक्स मेथड के थ्रू जान सकती हूँ। बट याद रखने वाली बात ये है कि ये जो इंडेक्स मेथड है ये हमेशा फर्स्ट अकरेंस का ही इंडेक्स देगा। जैसे यहाँ पे मैंने वन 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 चार बार मैंने वन लिखा है, तो अगर मैं इंडेक्स ऑफ वन पूछूँगी इस इंडेक्स मेथड से तो रिटर्न में मुझे इंडेक्स नंबर ज़ीरो ही मिलने वाला है। चाहे मैं जितनी मर्जी बारी इंडेक्स फंक्शन को, इंडेक्स मेथड को कॉल करूंगी, मुझे बार बार जीरोथ इंडेक्स ही शो करेगा, क्योंकि जैसे ही जो भी फर्स्ट अकरेंस होगी वन की मुझे उसी का इंडेक्स मिलेगा। अगर मैं इंडेक्स ऑफ टू भी चेक करना चाहूँ तो मुझे जो फोर्थ है, मतलब यहाँ पे इंडेक्स नंबर फोर्थ है, ये टू की फर्स्ट अकरेंस है, जो एलिमेंट टू है वो फर्स्ट टाइम अकर कर रहा है इंडेक्स नंबर फोर पे। This is zero, this is one, this is two, this is three and this is four. तो सो फोर्थ इंडेक्स ही मुझे बार बार आउटपुट में मिलेगा। इंडेक्स फंक्शन जो, इंडेक्स मेथड जो होता है वो हमेशा जो हमें रिटर्न में देता है वो फर्स्ट अकरेंस का ही इंडेक्स वैल्यू देता है, ना कि हर एक अकरेंस का। और अगर मैं कुछ ऐसा डाल देती हूँ इंडेक्स के, इंडेक्स वैल्यू में, यानी इंडेक्स के फंक्शन के आर्ग्यूमेंट में जो मेरे लिस्ट में है ही नहीं, तो मुझे मिल जाता है वैल्यू एरर। ये हमने स्ट्रिंग्स में भी कवर किया था। जैसे स्ट्रिंग, ये जो मेरी लिस्ट है इसमें वन भी प्रेजेंट है, टू भी प्रेजेंट है और थ्री भी प्रेजेंट है। सपोज मैं इस इंडेक्स फंक्शन में डाल देती हूँ फोर, जो कि मेरी लिस्ट में है ही नहीं, तो कुछ ऐसे केस में मेरे पास आ जाता है वैल्यू एरर। ये देखिए वैल्यू एरर आ गया, four is not in the list. मुझे एरर मैसेज भी प्रिंट होके बता दिया गया कि फोर जो मैं जिसका इंडेक्स जाने की कोशिश कर रही हूँ वो तो लिस्ट में है ही नहीं। तो ये हो गए तीन फंक्शंस या methods जिनकी मदद से हम इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं अपनी लिस्ट के बारे में। पहला है एक फंक्शन लेंथ, दूसरे हैं दो methods, काउंट मेथड और इंडेक्स मेथड। इनकी मदद से हम जान पाते हैं कि लिस्ट के अंदर क्या डेटा पड़ा हुआ है।
नेक्स्ट टॉपिक है manipulating elements of the list. हमें जब भी लिस्ट के एलिमेंट्स को मैनिपुलेट करना होगा तो हम इन फाइव Methods का यूज कर सकते हैं। Append method, insert method, extend method, remove method और pop मेथड। ये फाइव Methods जो हैं ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट Methods हैं। इनके कंपैरिजन जो हैं बहुत बार पूछे जाते हैं आपसे इंटरव्यूज में भी, इनके डिफरेंसेस पूछे जाते हैं आपसे इंटरव्यूज में भी, और ये बहुत ही ज़्यादा यूज भी होते हैं नॉर्मल लाइफ में जब आप नॉर्मल programming करते हैं लिस्ट के बेसिस पे। तो चलिए इन्हें एक एक करके एग्जाम्पल्स के साथ समझते हैं। तो फर्स्ट मेथड जो होता है for manipulating elements of the list वो होता है append मेथड। Append मेथड का यूज़ मैं आपको थोड़ा सा रिलेट भी करवाना चाहूँगी, uh, क्योंकि जो लिस्ट की मेरी पार्ट वन वाली वीडियो है उसमें मैंने सिखाया है क्रिएशन ऑफ द लिस्ट, और क्रिएशन ऑफ द लिस्ट के मैंने फाइव टाइप्स बताए हैं जिससे आप क्रिएट कर सकते हैं लिस्ट ऑब्जेक्ट। तो उसमें जो फर्स्ट क्रिएशन का वे था वो था क्रिएटिंग एन एम्प्टी लिस्ट। कोई भी लिस्ट एम्प्टी लिस्ट क्रिएट करने के लिए हम सिंपल स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज करते हैं और उसे खाली छोड़ देते हैं, एम्प्टी स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज करते हैं तो क्रिएट हो जाती है एम्प्टी लिस्ट। अगर आप इसका टाइप चेक करना चाहें तो ये बन गया लिस्ट टाइप का ऑब्जेक्ट, तो एल हो गया लिस्ट टाइप का ऑब्जेक्ट यहाँ पे। अब इसका यूज देखो, जब हम एक एम्प्टी लिस्ट बनाते हैं हम तब बनाते हैं जब हमें ऑलरेडी नहीं पता होता है कि हमारे लिस्ट के अंदर हमें क्या डेटा डालना है। एज द प्रोग्राम प्रोसीड्स हम आगे आगे बढ़ते जाते हैं और देखते हैं कि हम लिस्ट में ये वाला आइटम डाल सकते हैं तो फिर बाद में हम उसे डालना चाहेंगे। इसीलिए हम पहले सिर्फ डिक्लेयर कर देते हैं कि ये फिलहाल हमारा लिस्ट ऑब्जेक्ट है, इसमें डेटा हम बाद में डालेंगे, इसीलिए हम इसे एम्प्टी छोड़ देते हैं। अब डेटा बाद में डालने के लिए आपके पास ढेर सारे तरीके हो सकते हैं। या तो आप यूजर से इनपुट करवा लीजिए वैल्यू और आप इसमें एल में डाल दीजिए, या आप append मेथड का भी यूज कर सकते हैं। Append मेथड जो होता है it is use to add items at the end of the list. Append का मतलब ही यही होता है। अगर आप फाइल के भी ऑपरेशंस कभी आपने, अगर आप कंप्यूटर स्टूडेंट हैं तो आप फाइल के ऑपरेशंस पढ़ते होंगे, रीड, राइट, append. Append का मतलब हमेशा होता है कि एंड में जो है, एंड में डेटा डाल देना या एंड में जो है आइटम को ऐड कर देना। तो अभी हम देखते हैं कि हम लिस्ट में कैसे यूज करेंगे। Since it is a method तो हम l डॉट append use करेंगे। L डॉट append मैंने मेथड लिख लिया। अब जो भी मुझे आइटम ऐड करना है वो मैं इसमें एज एन आर्ग्यूमेंट पास करने वाली हूँ। सपोज मैं इसमें पास करूंगी टेन, append कर दिया। Now I am going to print the list. मैं देखना चाहूंगी कि लिस्ट में वो आया भी है कि नहीं, तो लिस्ट में आ गया टेन। ओके, अब मैं एक और चीज append करके देखती हूँ। Append, append 10.5, Okay, now let's see कि 10.5 कहाँ आया होगा। तो 10 के बाद 10.5 आ गया। सबसे पहले लिस्ट थी empty, उसमें हमने append करके डाल दिया 10, तो ऑब्वियसली 10 जो है वो फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएगा। जब उसके बाद हमने append फंक्शन यूज किया, 10.5 इंसर्ट करने की कोशिश की लिस्ट के अंदर, तो वो सेकंड पोजीशन पे आया, मतलब next to the first position, यानी एंड में ऐड होता जाता है। append होता है मतलब न्यू आइटम जो भी ऐड होगी वो होगी एंड ऑफ द लिस्ट में ऐड होती जाएगी। वैसे ही हम एक और चीज append करते हैं, एल डॉट append, append में मैं डाल देती हूँ टेन प्लस ट्वेंटी जे, ये हो गया मेरा कॉम्प्लेक्स टाइप का डेटा। अगर अब मैं प्रिंट करूंगी एल, तो देखिए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आइटम जो है वो लास्ट में जाके append हो गई है। ओके, तो लिस्ट में हम हेटेरोजीनियस आइटम्स जो है वो इंक्लूड कर सकते हैं, इसीलिए हमने डिफरेंट टाइप का डेटा भी इंक्लूड कर दिया। ये है int, फ्लोट और कॉम्प्लेक्स, ऐसे ही आप अलग-अलग टाइप्स के डेटा जो है लिस्ट के अंदर append कर पाएंगे और जो भी चीज़ आप append करना चाहते हैं वो at the end of the list जाके ऐड होने वाली है। तो एक छोटा सा प्रोग्राम भी कर लेते हैं इस append फंक्शन के साथ ताकि आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाए। सपोज uh, मैं एक लिस्ट बनाना चाहती हूँ, तो मैं पहले ले लूँगी L is equal to empty square brackets ताकि मैं empty list क्रिएट कर दूँ। ये हो गई मेरी लिस्ट क्रिएट। अब मैं चाहती हूँ कि मैं एक लिस्ट क्रिएट करूँ नंबर्स की, तो उसके लिए मैं पहले ले लेती हूँ range function for I in range of suppose one zero one, one zero one ताकि हंड्रेड तक मैं जितने भी नंबर्स हैं उनको इंक्लूड कर सकूं। तो मैंने ले ली रेंज वन ज़ीरो वन। ओके, अब मैं चेक करूंगी if I is divisible by ten, तो आई मॉड टेन। ओके, ये मॉड फंक्शन है। So if I is divisible by ten तो मैं लिख दूंगी ज़ीरो। ओके, तो ये मॉड फंक्शन का मतलब यही होता है कि रिमाइंडर ज़ीरो आना चाहिए। तो अगर i डिवाइड हो रहा है टेन से और रिमाइंडर आ रहा है zero, then do something. What we need to do is L dot append, L dot append and append क्या कर रही हूँ मैं इसमें i। ओके, ये हो जाएगा। सिंपल सी चीज़ है, ज़ीरो से लेकर हंड्रेड तक जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनमें से वो वाली वैल्यूज़ जो टेन के साथ डिविजिबल हैं उन्हें मैं लिस्ट में इंक्लूड कर रही हूँ। ये हो गया मॉड फंक्शन जो क्या रिटर्न करता है रिमाइंडर रिमाइंडर रिटर्न कर देता है। तो जो जो वैल्यूज़ टेन से डिविजिबल होंगी, उनका रिमाइंडर क्या आएगा? ज़ीरो आएगा। तो वो वाली पर्टिकुलर वैल्यूज़ जो टेन से डिविजिबल है, उन्हें मैं लिस्ट में अपेंड कर रही हूँ। इससे मैं रन कर दूँगी। अब मैं प्रिंट करके देखती हूँ कि एल के अंदर क्या आया। तो आप देख रहे हो, सबसे पहले तो ज़ीरो क्योंकि ज़ीरो से हुआ है स्टार्ट then ten twenty thirty forty fifty अब इसमें आप चाहे जो मर्जी अपना डेटा गैदर कर ले length of L is going to be eleven count of any element suppose ten one oops ये मेथड है तो इसे सिंपल नहीं लिख सकते। एल डॉट काउंट करके लिखना होगा। देख लीजिए, अगर मैं डायरेक्टली काउंट करूँगी तो एरर आ गया। तो एल डॉट काउंट में मैं चाह रही हूँ कि टेन की अकरेंस चेक करूँ तो क्या हो गई? वन क्योंकि टेन सिर्फ़ एक ही बार है। ऐसे ही आप इंडेक्स खुद चेक कीजिएगा। नेक्स्ट मेथड जो हमने पढ़ना है वो है insert method. Insert method use होता है to insert an item at a specified index position. Suppose मेरे पास एक लिस्ट है जिसके अंदर मैं वैल्यूज़ ले रही हूँ one one one, two two two, three three three, four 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 and six six six. अब मैंने जान पूछ के यहाँ पे फाइव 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 नहीं लिखा है ताकि हम बाद में फाइव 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 इंसर्ट करें। तो अगर मैं append मेथड का यूज़ करती हूँ टू इंसर्ट एन आइटम, तो append मेथड क्या करेगा? हमेशा append करेगा at the end of the list. अगर मैं प्रिंट करवाती हूँ एल, तो देखो append ने क्या किया, at the end of the list डाल दिया फाइव फाइव फाइव। लेकिन मैं चाह रही हूँ जो फाइव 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 है वो फोर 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 के बाद में आए। तो ऐसी पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट के लिए मैं यूज कर सकती हूँ इंसर्ट मेथड का। तो मैं लिखूंगी, पहले मैं एल को दोबारा से डिफाइन कर देती हूँ क्योंकि ये अभी वापस से मुझे लिखना पड़ेगा, तो मैं ये कॉपी कर लूंगी, copy and paste and run. Okay, अब फिलहाल अगर मैं इसे प्रिंट करवा रही हूँ तो आप देखिए अब फाइव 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 नहीं है। तो इंसर्ट करूंगी एल डॉट इंसर्ट। इंसर्ट में मुझे दो आर्ग्यूमेंट्स पास करने हैं। पहले तो वो वाला इंडेक्स पोजीशन जिस इंडेक्स पोजीशन पे मैं वैल्यू इंसर्ट करना चाहती हूँ, दूसरा वैल्यू। तो मैं कौन सी जगह पे इंसर्ट करना चाहती हूँ, ये है जीरोथ इंडेक्स, ये है one, this is two, this is three and this is four. यहाँ पे फोर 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 के बाद में ही मैं इंसर्ट करना चाह रही हूँ वैल्यू, तो मैं लिखूंगी यहाँ पे इंडेक्स नंबर फोर कॉमा, मुझे क्या इंसर्ट करना है, मुझे फाइव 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 इंसर्ट करना है, तो मैं इसे रन कर दूंगी। Now when I am going to print the list, five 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 कहाँ पे आ गया, इस पोजीशन पे आ गया। देखो पहले सिक्स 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 था ना इस पे, यहाँ पे एंड में जाके इंसर्ट नहीं हुआ, कहाँ पे इंसर्ट हुआ, जो पोजीशन मैंने बताई वहां पे जाके इंसर्ट हो गया।
तो append और इंसर्ट का डिफरेंस जो है आप देख पा रहे हैं। Append क्या करेगा? It will add an item to the end of the list और इंसर्ट क्या करेगा? It will add the item at the specified index location. Index बता रही हूं मैं यहाँ पे और वैल्यू मुझे सेकेंड आर्ग्यूमेंट पास करना है। Then हमारे पास आता है extend method. Extend method use होता है to add all items of one list to another list. तो सपोज मेरे पास एक लिस्ट है L1, इसके अंदर मैं लिख देती हूँ 10, 20, 30, 40, 50, ओके। Then मैं ले रही हूँ list number 2। List number 2 में मैं ले रही हूँ A, B, C, D, बस इतना ही लेती हूँ। तो ये हो गई लिस्ट वन, ये हो गई लिस्ट टू। अब मैं चाह रही हूँ कि जो लिस्ट टू के एलिमेंट्स हैं वो सारे के सारे एलिमेंट्स ऐड हो जाएं लिस्ट वन के एंड पे। तो मैं यूज कर सकती हूँ extend मेथड का। जैसे आ, मैं लिखूंगी L one dot extend L two, okay, argument pass कर दिया। अब अगर मैं प्रिंट करवाऊंगी L1 को तो L1 के अंदर L2 के सारे आइटम्स आ गए, ठीक है। बट अगर L2 को प्रिंट करवा रही हूँ तो L2 वैसे का वैसा ही है, L2 के अंदर कोई चेंज नहीं आया। लिस्ट वन जो है L1, उसके अंदर मैंने L2 के सारे आइटम्स को आप कह सकते हैं append कर दिया। तो append में सिंगल सिंगल आइटम लेके append कर रही थी, यहाँ पे अगर मुझे पूरी की पूरी लिस्ट ही append करनी है तो उसके लिए मैं extend मेथड का यूज कर लूंगी। Extend method append method जैसा ही है क्योंकि ये एंड पे ही जाके आइटम्स को ऐड कर रहा है, बट ये पूरी की पूरी लिस्ट को एक साथ ऐड कर रहा है, लेकिन append में आप एक सिंगल वैल्यू ऐड कर सकते हैं। तो ये हो गया difference between append and extend. इसी तरीके से अगर आप एक लिस्ट की जगह एक स्ट्रिंग के एलिमेंट्स को ऐड करना चाहेंगे तो वो किस तरीके से होंगे मैं आपको करके दिखाती हूँ। मेरे पास सपोज है Python, ओके, स्ट्रिंग है Python. अब मैं इस स्ट्रिंग को डालना चाह रही हूँ लिस्ट के अंदर, तो अगर आप extend यूज करोगे, अभी मैं आपको डिफरेंस भी बताऊंगी। मेरे पास जो L1 है इसके अंदर पहले इसे प्रिंट करवाती हूँ। देखो अभी फिलहाल L1 के अंदर क्या है, L1 के अंदर है ये सारी वैल्यूज, ठीक है। अब मैं चाह रही हूँ L1 के अंदर मैं ये स्ट्रिंग वैल्यू भी डाल दूं, तो देखो कि अगर मैं यूज करूंगी L1 dot append dot append of S तो क्या होगा, प्रिंट करती हूँ L1, तो क्या हुआ है, ये जो Python की पूरी की पूरी स्ट्रिंग वैल्यू है ये कहाँ पे append होगी, लिस्ट के एंड में जाके append हो गई, ठीक है। लेकिन आप देखो अगर मैं extend मेथड यूज करती तो क्या होता, L1 dot extend of that string. तो अगर अब मैं प्रिंट करूँगी L1 तो क्या आ रहा है, आप देख रहे हो Python के बाद क्या extend से क्या append हो गया, एक इंडिविजुअल इंडिविजुअल कैरेक्टर जो है वो जाके ऐड हो गए हैं लिस्ट वन के अंदर। मतलब कि अगर मैं append कर रही हूँ ये स्ट्रिंग को तो स्ट्रिंग एज अ होल जाके एज अ होल ये पूरा का पूरा एलिमेंट ऐड हो जाएगा। लेकिन अगर मैं extend मेथड यूज करके स्ट्रिंग डाल रही हूँ तो इंडिविजुअल कैरेक्टर्स जो हैं वो जाके इसके अंदर append हो रहे हैं। तो ये भी एक डिफरेंस है, एक ट्रिकी सी चीज है जो आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट मेथड है हमारे पास रिमूव मेथड। तो इसके नाम से हमें पता लगता है कोई भी एलिमेंट को रिमूव करने के लिए मैं यूज करूंगी रिमूव मेथड का। सपोज मेरे पास लिस्ट है 10, 20, 30, 40, 50, ओके। अगर मैं रिमूव करना चाहती हूँ कोई भी पर्टिकुलर एलिमेंट, जैसे l डॉट रिमूव मेथड मैं यूज करूंगी और मैं रिमूव करना चाहती हूँ एलिमेंट 10, तो मैं यहाँ लिख दूंगी 10। अब प्रिंट करवाऊंगी l, तो L के अंदर से 10 जो है वो रिमूव हो गया है। पर सपोज मेरे पास एक ऐसी रिक्वायरमेंट है जैसे इसके अंदर है 10, comma twenty, comma ten, comma thirty, okay. अगर अब मैं L डॉट रिमूव यूज कर रही हूँ 10 ही, दोबारा 10 डाल रही हूँ, तो अब प्रिंट करूंगी क्या L, तो आप देख रहे हो क्या हुआ है। मतलब ये है कि अगर मेरे पास कोई ऐसी लिस्ट है जिसमें डुप्लीकेट आइटम्स प्रेजेंट है, 10 कितनी बार आ गया यहाँ पे, दो बार आ गया। अब मैं रिमूव कर रही हूँ 10, मैं चाह रही हूँ कि 10 मेरी लिस्ट से रिमूव हो, तो 10 जो है रिमूव तो जरूर हुआ है, लेकिन खाली 10 की फर्स्ट अकरेंस ही रिमूव हुई है, सेकेंड टाइम जो अकर कर रहा है वो रिमूव नहीं हुआ है। जो सिर्फ फर्स्ट अकरेंस है वही रिमूव हो रही है, सेकेंड अकरेंस रिमूव नहीं होती है। मतलब in case of duplicate elements only first occurrence of that element will be removed, okay. एक और चीज जो हमें रिमूव में ध्यान में रखनी है कि रिमूव मेथड में अगर हम कोई ऐसा एलिमेंट रिमूव करने को कह रहे हैं जो हमारी लिस्ट में प्रेजेंट ही नहीं है तो हमें मिल जाएगा वैल्यू एरर। सपोज मेरी लिस्ट में, इस पर्टिकुलर लिस्ट में देखो एल में अभी क्या क्या प्रेजेंट है, 20, 10 और 30, 40 प्रेजेंट ही नहीं है, तो क्या मिल जाएगा, वैल्यू एरर मिल जाएगा। तो हमें ध्यान रखना है रिमूव मेथड अगर हम यूज करना चाह रहे हैं तो हमें पहले ध्यान रखना पड़ेगा कि वो पर्टिकुलर एलिमेंट लिस्ट में है भी है या नहीं। अगर नहीं होगा तो वैल्यू एरर आ जाएगा, इसीलिए हमें चेक लगाना पड़ेगा, इफ कंडीशंस लगानी पड़ेंगी ताकि ये एरर ना आए और हम पहले ही चेक कर लें कि जो आप एलिमेंट रिमूव करने वाले हो वो है भी है लिस्ट में या नहीं है। तो ये आपको खुद ही ध्यान रखना है।
नेक्स्ट मेथड है हमारे पास pop method. Pop method भी जो है वो भी हम यूज कर सकते हैं रिमूव करने के लिए element of the list, but जो pop मेथड है रिमूव करने के साथ साथ रिटर्न भी कर देता है जो भी एलिमेंट उसने डिलीट किया होता है या रिमूव किया होता है लिस्ट में से। अगर आप रिमूव मेथड यूज कर रहे थे तो जो भी आइटम रिमूव हो रही थी वो प्रिंट नहीं हो रही थी, शो नहीं हो रही थी। जैसे मैंने एल डॉट रिमूव किया, एल डॉट रिमूव कर दिया मैंने सपोज 555, तो सिर्फ रिमूव हुआ, कुछ रिटर्न नहीं हुआ, कुछ प्रिंट नहीं हुआ। लेकिन pop मेथड क्या करता है, pop मेथड जो भी एलिमेंट रिमूव करेगा वो रिटर्न भी करेगा। बाय डिफॉल्ट pop मेथड जो है वो लास्ट आइटम ही रिमूव करता है, ठीक है। पॉप का फंक्शन यही है कि उसने एलिमेंट को रिमूव करना है। अगर हम उसमें कोई भी वैल्यू नहीं डालने वाले हैं तो वो बाय डिफॉल्ट लास्ट एलिमेंट को रिमूव कर देगा, pop आउट कर देगा, साथ ही साथ रिजल्ट भी हमें दे देगा कि उसने क्या चीज़ pop आउट की है या रिमूव की है। तो सपोज पहले मैं आपको प्रिंट करवा के दिखा देती हूँ कि अभी फ़िलहाल हमारी लिस्ट में क्या-क्या एलिमेंट्स बचे हुए हैं, ताकि आप क्लियर रहें इस चीज़ में। मैंने 555 जो है वो रिमूव कर दिया, तो अब लिस्ट में बचे हैं ये चार एलिमेंट्स। अब सपोज मैं फंक्शन मेथड यूज कर रही हूँ pop, अगर मैं इसके अंदर कोई भी वैल्यू नहीं डाल रही हूँ तो it will remove the last element, यानी 444 जो है वो रिमूव हो जाएगा इस लिस्ट के अंदर से। बट रिमूव होने के साथ साथ मेरे पास प्रिंट में भी आ गया या आउटपुट में भी आ गया कि क्या चीज़ रिमूव हुई है। देखिए रिमूव फंक्शन के टाइम पे कुछ आउटपुट नहीं आ रहा था, इंटरनली बस रिमूव हो रहा था, बट मुझे आउटपुट में कुछ नहीं शो हो रहा था। मुझे खुद वापस जाके प्रिंट करवानी पड़ी लिस्ट चेक करने के लिए कि 555 रिमूव हुआ भी है या नहीं। बट pop मेथड ने क्या किया, जैसे ही लास्ट आइटम को रिमूव किया साथ ही साथ में वो आइटम जो है डिस्प्ले भी कर दी कि भाई मैंने ये चीज़ रिमूव कर दी है। तो एल डॉट pop लिख रही हूँ मैं, और अगर मैं कोई भी आर्ग्यूमेंट नहीं दे रही हूँ तो बाय डिफॉल्ट लास्ट आइटम ही जाने वाली है। अगर मैं इसके अंदर डाल देती हूँ इंडेक्स वैल्यू, अब मतलब कि रिमूव मेथड क्या कर रहा है, एलिमेंट के हिसाब से रिमूव कर रहा है। मतलब आप उसको बताओ कि कौन सा एलिमेंट रिमूव करना है वो रिमूव कर देगा। बट pop मेथड में आपको इंडेक्स नंबर बताना होता है, भाई इस इंडेक्स नंबर से कर दो। पहले वो ले रहा था लास्ट इंडेक्स, अगर आप उसको बता दोगे कि लास्ट नहीं ले भाई जीरोथ इंडेक्स ले ले, तो वो जीरोथ इंडेक्स का एलिमेंट रिमूव करेगा। अब उसने रिमूव करके बता भी दिया जो जीरोथ इंडेक्स पे जो एलिमेंट था मैंने वो रिमूव कर दिया है। तो अब अगर मैं लिस्ट को प्रिंट करूँगी तो आप देख सकते हैं 444 भी हो गया रिमूव और 111 भी हो गया रिमूव। तो मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आउटपुट आएगा 222 और 333। तो आउटपुट आ गया 222 और 333 क्योंकि ये और ये मैंने डिलीट कर दिए हैं, रिमूव कर दिए हैं मेरी लिस्ट के अंदर से। तो डिफरेंस देखते हैं रिमूव और pop में। रिमूव और pop में यही डिफरेंस है। फर्स्ट ऑफ ऑल रिमूव जो है एलिमेंट रिमूव कर रहा है, जो भी आप उसको एलिमेंट रिमूव करने को कहेंगे। मतलब मुझे एलिमेंट का नाम बताना है, एलिमेंट बताना है कि ये वाला एलिमेंट रिमूव कर दो, वो रिमूव कर देगा। बट pop में मुझे इंडेक्स वैल्यू बतानी है, उस इंडेक्स वैल्यू पे जो भी एलिमेंट प्रेजेंट होगा वो रिमूव हो जाएगा। अब दूसरा डिफरेंस क्या है कि रिमूव मेथड जो है, जब भी वो कोई आइटम को रिमूव करता है तो वो रिटर्न नहीं करता है कि उसने कौन सी आइटम रिमूव की है। बट pop मेथड क्या करता है, जो भी आइटम रिमूव करता है वो उसे रिटर्न करके आउटपुट में डिस्प्ले भी कर देता है कि क्या आइटम वो रिमूव कर रहा है। इसे आप इस तरीके से भी ले सकते हैं कि रिमूव में तो हम खुद ही रिमूव को बता रहे हैं कि तुमने क्या डिलीट करना है, तो डिस्प्ले करने का मतलब भी वैसे ख़त्म हो जाता है कि उसने क्या डिलीट किया, क्योंकि हमने एक्चुअल में उसको बताया कि उसे क्या डिलीट करना है। बट pop में क्या हो रहा है कि pop की ज़रूरत भी हमें इसीलिए पड़ी क्योंकि pop में हम दे रहे हैं इंडेक्स वैल्यू। अब इंडेक्स वैल्यू पे क्या एलिमेंट प्रेजेंट था वो तो हमें नहीं पता ना, हम तो इंडेक्स वैल्यू दे रहे हैं। अब क्या एलिमेंट डिलीट हुआ वो पता लगाने के लिए pop हमें रिटर्न में भी बता देता है कि ये इंडेक्स जो आपने बताया था इस इंडेक्स से मैं वैल्यू रिमूव कर रहा हूँ और वो वैल्यू है ये वाली जो मैं डिस्प्ले कर रहा हूँ। तो ये आ गया पार्टिकुलर डिफरेंस। और आपने पढ़ लिए पाँच methods for manipulating of the list, जिसमें से थ्री methods जो हैं append, इंसर्ट और extend, उनको हमने यूज किया टू ग्रो द लिस्ट, क्योंकि हर चीज क्या कर रही थी, ऐड कर रही थी, तो ग्रो करने के काम आ गई। और लिस्ट ग्रो कर रहे हैं तीन methods, append, extend और इंसर्ट मेथड। अब दो methods जो हमने पढ़े रिमूव और pop, वो करते हैं लिस्ट को श्रिंक, क्योंकि वो आइटम्स को रिमूव कर रहे हैं। तो two methods for shrinking and three methods for growing the list. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है लिस्ट के methods में।
जो भी चीज़ें मैं डिस्कस करती हूँ अपनी वीडियोस के अंदर, उसका सारा डेटा, सारे के सारे नोट्स, प्रोग्राम्स मैं अपने ब्लॉग में भी रोज़ अपडेट करती हूँ। तो अगर आपने अभी तक मेरा ब्लॉग चेक नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे ब्लॉग का लिंक भी मिल जाएगा, जहाँ से आपको ये सारे के सारे नोट्स भी मिल जाएंगे। प्रॉपर नोट्स मैंने बनाए हैं हर एक वीडियो के ऊपर और वो सारे नोट्स जो हैं आप मेरे ब्लॉग से देख सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास ordering elements of the list. हमें अगर लिस्ट के एलिमेंट्स को ऑर्डर में लिखना है तो उसके लिए हमारे पास दो Methods होते हैं, रिवर्स और सॉर्ट मेथड। रिवर्स तो नाम से ही आप समझ पा रहे हैं, लिस्ट को रिवर्स में प्रिंट करवाना या लिस्ट के एलिमेंट्स को रिवर्स कर देना, उसके लिए हम रिवर्स मेथड का यूज करेंगे। और सॉर्टिंग मतलब कि सारे एलिमेंट्स को सॉर्ट करके लिखना है। आप देखेंगे कि ये सॉर्टिंग कौन से कौन से बेसिस पे होती है, आस्काई वैल्यूज पे होती है, अल्फाबेटिकली होती है या क्या होता है, वो हम एग्जाम्पल में समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है हमारे पास रिवर्स मेथड। तो हम ले लेते हैं फिर से अपनी एक लिस्ट 10, 20, 30, 40, 50, ओके। तो ये मेरे पास आ गई लिस्ट। अब मुझे करना है इसको रिवर्स, तो मैं लिख दूंगी एल डॉट रिवर्स, बस खत्म, कुछ भी नहीं डालना है, एल डॉट रिवर्स। अब यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट का यूज कर रही हूँ एक फंक्शन को कॉल करने के लिए, तो रिवर्स बन गया मेरा मेथड, ठीक है। मैंने कॉल किया, तो wait, before this I am going to print the list also. So before वाला आ जाएगा आपके पास, बिफोर एडिटिंग या बिफोर रिवर्सिंग आ गया आपके पास इस तरीके का list. And now I am going to reverse the list. तो ओरिजिनल लिस्ट के अंदर चेंज आ रहा है, ऐसा नहीं है कि ओरिजिनल लिस्ट सेम रहने वाली है। जैसे ही मैं रिवर्स मेथड का यूज कर दूंगी, ओरिजिनल लिस्ट के एलिमेंट्स जो है वो रिवर्स हो गए हैं। अब ये रिवर्स में प्रिंट हो रहे हैं, आप देख रहे हैं पहले 10 से शुरू हो रहा था और 50 पे एंड हो रहा था, अब 50 से शुरू हो रहा है और 10 पे एंड हो रहा है, मतलब सारी की सारी लिस्ट जो है वो रिवर्स हो गई है। ये सिर्फ और सिर्फ नंबर्स के लिए नहीं है, बेसिकली ये एलिमेंट्स पे वर्क हो रहा है, इंडेक्स पोजीशंस पे वर्क हो रहा है। ऐसा नहीं है कि ये इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग ऑर्डर हो गया है, ऑर्डर नहीं हुआ है, एलिमेंट्स रिवर्स हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं ले लेती हूँ S is equal to Python, okay, ये ले लिया। अब इसे मैंने डालना है लिस्ट के अंदर, तो पहले मैं ले लूंगी एक एम्प्टी लिस्ट और एल डॉट एक्सटेंड। ये मैं सारे Methods इसलिए यूज कर रही हूँ ताकि आपको रिकैप मिल जाए जो अभी हमने डिस्कस किया उसका। तो एल डॉट एक्सटेंड करूंगी तो क्या होगा, प्रिंट करके देखते हैं क्या होगा, आपको खुद ही पता लग जाएगा।
क्या हो गया? ये सारे के सारे जो Python के इंडिविजुअल कैरेक्टर्स थे एक्सटेंड मेथड की वजह से ये सारे के सारे ऐड हो गए हैं मेरी लिस्ट के अंदर but individual elements individual characters add हुए हैं स्ट्रिंग के। हो गए, अब मेरी लिस्ट के अंदर क्या क्या पड़ा हुआ है? इंडिविजुअल कैरेक्टर्स पड़े हुए हैं Python के। अब मैं क्या यूज करूंगी? Reverse method, L dot reverse, L dot reverse कर दिया। अब करवाते हैं प्रिंट ऑफ एल, तो सारे के सारे जो लिस्ट के एलिमेंट्स थे वो रिवर्स में हो गए हैं। एन सबसे लास्ट में था, अब एन सबसे पहले आ गया, पी सबसे पहले था और पी सबसे लास्ट में पहुंच गया। सारी की सारी जो लिस्ट है वो रिवर्स हो गई है। ये किसी भी अल्फाबेटिक ऑर्डर को नहीं फॉलो कर रही, किसी चीज़ को, किसी एस्काई वैल्यू को फॉलो नहीं कर रही है, सिंपली जो भी एलिमेंट्स थे वो रिवर्स में जाके स्टोर हो गए हैं। तो ये मेथड हो गया रिवर्स मेथड। अब देखते हैं सॉर्ट मेथड। तो हमने कहा कि लिस्ट जो है वो उसकी प्रॉपर्टीज हमने स्टार्टिंग में पढ़ी थी, तीन प्रॉपर्टीज होती हैं। फर्स्ट होगी कि इंसर्शन ऑर्डर जो है वो मेंटेन्ड होता है, सेकंड प्रॉपर्टी थी कि डुप्लीकेट्स आर अलाउड, और थर्ड प्रॉपर्टी थी कि होमोजीनियस आइटम्स आर अलाउड। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी को लेके चलते हैं कि इंसर्शन ऑर्डर जो है बाय डिफॉल्ट मेंटेन्ड रहता है, आप जिस भी ऑर्डर में डेटा डालोगे उसी ऑर्डर में रहने वाला है, उसका ऑर्डर चेंज नहीं होने वाला है, ठीक है। अगर मैं प्रिंट करवाऊंगी एल, तो जिस ऑर्डर में मैंने इंसर्ट किया था इंटरनली भी उसी ऑर्डर में रहने वाला है। बट अब अगर मैं चाह रही हूँ कि मैं ऑर्डर चेंज करूँ और इन सारे नंबर्स को एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखूं, तो मेरे पास आ जाएगा sort function, L dot sort function मैं यूज कर लूंगी और प्रिंट करवाऊंगी एल। तो अब देखो, अब सॉर्टिंग हो गई इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ये हो गया प्रिंट। तो बाय डिफॉल्ट अगर मैं नंबर्स डाल रही हूँ तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में प्रिंट हो रहा है। अगर मैं चाह रही हूँ कि मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करूँ, तो अभी मैंने बाय डिफॉल्ट क्या हो गया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टिंग हो गई ना। अगर मैं चाह रही हूँ कि मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टिंग करूँ तो मैं क्या करूँगी, एल डॉट सॉर्ट तो मैंने लिख दिया दोबारा से, ठीक है, लेकिन साथ ही साथ मैं इसके अंदर लिख दूंगी reverse is equal to true, reverse is equal to true, okay. अब अगर मैं प्रिंट करती हूँ लिस्ट, तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में सारा का सारा डेटा सेव हो गया मेरी लिस्ट के अंदर। मतलब सॉर्ट मेथड क्या कर रहा है, सॉर्टिंग कर रहा है एलिमेंट्स की, ये जितने मैंने नंबर्स लिए हैं इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहा है। बाय डिफॉल्ट सॉर्ट मेथड जो है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में नंबर्स को स्टोर करेगा, बट अगर मैं चाह रही हूँ कि मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में नंबर्स को सेव करूँ तो मैं रिवर्स मेथड, ये रिवर्स को ट्रू कर दूंगी। इसको बोलते हैं एट्रीब्यूट। रिवर्स एक एट्रीब्यूट है जिसकी वैल्यू मैं ट्रू डिफाइन कर रही हूँ इस मेथड के अंदर, ताकि जो डिक्रीजिंग ऑर्डर है वो कंसीडर हो स्टोरेज के लिए।
ये बात हो गई नंबर्स की बात। अब देखते हैं अल्फ़ाबेट्स में क्या मेथड या क्या ट्रेंड फॉलो हो रहा है। सपोज़ मैंने ये अल्फ़ाबेटिक आइटम्स या स्ट्रिंग आइटम्स मैंने ले ली हैं अपनी लिस्ट के अंदर। ये मैंने रैंडमली कुछ भी वर्ड्स सिलेक्ट किए हैं, ये सारे लिस्ट के अंदर मैंने रख दिए हैं। तो अगर अब मैं सॉर्टिंग कर रही हूँ तो देखते हैं कि ये सॉर्ट करके क्या रिज़ल्ट देता है। प्रिंट करती हूँ एल तो अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये सारे के सारे आइटम्स जो हैं वो डिस्प्ले हो रहे हैं। A B C D J K W तो यहाँ पे मैंने रैंडमली लिए थे, अब यहाँ पे हो गई सॉर्टिंग। अब ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में, अल्फ़ाबेटिक इंक्रीजिंग ऑर्डर में हुए हैं तो मैं L dot sort reverse is equal to true इसमें भी अप्लाई करके देख लेती हूँ। Reverse is equal to true तो टी बड़ा ही आपने रखना है, तभी आपको जाके आ, सही आउटपुट मिलेगा, क्योंकि ट्रू जो है वो रिजर्व्ड वर्ड है और इसे सही से यूज करना ज़रूरी है। तो प्रिंट करते प्रिंट ऑफ़ एल अब रिवर्स में प्रिंट होने लगा मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में प्रिंट होने लग गया है अल्फ़ाबेटिक डिक्रीजिंग ऑर्डर में। यानी अगर सॉर्ट की बात करें तो बाय डिफ़ॉल्ट सॉर्ट जो है वो असेंडिंग ऑर्डर ही कंसीडर करता है। नंबर्स के केस में नंबर्स का असेंडिंग ऑर्डर और अल्फ़ाबेट्स के केस में अल्फ़ाबेटिक असेंडिंग ऑर्डर वो कंसीडर कर रहा है। अगर हम चाहें कि हम डिक्रीजिंग ऑर्डर कंसीडर करवाना चाहते हैं तो हम reverse is equal to true यहाँ पे स्पेसिफाई करेंगे सॉर्ट मेथड के अंदर। तो ये तो बात होगी नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स की, बट लिस्ट में हमारे पास हेटेरोजीनस डेटा अलाउड होता है। तो देखते हैं अगर मिक्सचर ऑफ़ नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स ले रहे हैं तो उस केस में क्या होने वाला है, तो उस केस में सॉर्टिंग किस तरीके से होने वाली है, क्योंकि हमारे पास ये सॉर्टेड डेटा है। अगर मैं देखूं तो ये नंबर्स भी सॉर्टेड में लिखती है मैंने और अल्फ़ाबेट्स भी सॉर्टेड में लिखती हैं, ये बात तो ठीक है, बट यहाँ पे डेटा जो है हमारे पास मिक्सचर ऑफ डेटा आ गया है। तो अगर मैं सॉर्टिंग करने की कोशिश करूँ तो आप देख रहे हो मेरे पास टाइप एरर आ जाएगा। टाइप एरर क्यों आता है? अगर आपको सॉर्टिंग करनी है लिस्ट के अंदर तो या तो आप न्यूमेरिक डेटा ले लो या आप अल्फ़ाबेटिक डेटा ले लो। अगर आप मिक्सचर लोगे तो आपको टाइप एरर मिलेगा स्ट्रिंग और int के अंदर। वैसे अगर आप int और फ्लोट ले रहे हो, दोनों न्यूमेरिक हैं, तब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताती हूँ, जैसे 10 है, 20.5 है, ज़ीरो पॉइंट फाइव ले लेते हैं और twenty three, then nineteen, then I guess two.
एल डॉट सॉर्ट करते हैं इसे भी तो प्रिंट करवाते हैं और आउटपुट देखते हैं, कुछ मीनिंगफुल आउटपुट आ जाए आई होप. तो अगर न्यूमेरिक डेटा है तो कोई एरर नहीं आने वाला है, मिक्सचर है बट न्यूमेरिक डेटा है, तो ये भी इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम लिख सकते हैं ना। लॉजिकली भी अगर आप देखिए तो आप इसे तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख ही पाएंगे, बट एक न्यूमेरिक डेटा और अल्फाबेटिक डेटा का क्या कंपैरिजन है, कौन से बेसिस पे आप इसको सॉर्ट कर पाओगे, कर ही नहीं पाओगे। इसलिए अगर आपको सॉर्टिंग करनी है तो या तो आप सारा का सारा डेटा न्यूमेरिक ले लो या सारा का सारा डेटा अल्फाबेटिक ले लो। यहाँ पे फ्लोट और int के मिक्सचर के डेटा को भी असेंडिंग ऑर्डर में लिख दिया गया है विदाउट एनी एरर। बट मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ बता दूं कि Python 2 में ऐसा नहीं होता था। हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं Python 3, बट अगर हम Python 2 की बात करें, Python 2 में अगर मैं मिक्सचर ऑफ डेटा देती थी, मैं न्यूमेरिक और अल्फ़ाबेटिक डेटा को इकट्ठे लिख देती थी, तो क्या होता था कि सबसे पहले न्यूमेरिक डेटा सॉर्ट होके आ जाया करता था आउटपुट में, और उसके बाद अल्फ़ाबेटिक डेटा जो होता था वो सॉर्ट होके आ जाया करता था आउटपुट में। मतलब एक ही लिस्ट के अंदर पहले न्यूमेरिक डेटा हो जाता होगा पूरा का पूरा सॉर्ट, और फिर अल्फ़ाबेटिक डेटा भी सॉर्ट होके उसी लिस्ट के अंदर आ जाया करता होगा। ये Python 2 में होता है, Python 3 में ये अलाउड नहीं है। तो Python 3 में क्या हो जाएगा, टाइप एरर आ जाएगा। तो डिफरेंसेस आपको हमेशा अलग से नोट करके रखने चाहिए। आपको मेरे ब्लॉग पे इसके नोट्स मिल जाएंगे जिसमें मैंने अलग से स्पेसिफाई कर दी होगी ये चीज़ नोट्स बना के। इसे हमेशा अंडरलाइन करके अपने पर्टिकुलर नोट्स में भी ऐड कर लीजिएगा। So this is the end of today's video. If you are having fun learning with me, please like my videos and subscribe to my channel MV's Code Guide. Please keep learning and keep supporting. Thank you.